तुलसी के पोधे को फलने फुलने के लिए विशिष्ट परिस्थितियों की आवशकता होती है परियाप्त पानी देना, परियाप्त धूप और इसके विकास के लिए अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी आवशक है आईए सुखे तुलसी के पोधे को हरा-भरा करने के कुछ तरीकों पर चर्चा करें छटाई की तकनिक आपके तुलसी के पोधे को आकार देने और नई विरिधि को प्रोचायद करने के लिए नियमित छटाई महत्वपूर्ण है तूलसी का पोधा मुख्य रूप से अपने शिर्षों से बढ़ता है इसलिए शिर्ष से छटाई या तोड़ने से दो तिन नए अंकुर उभर आते हैं छे तिन महीने के युगा पोधों के लिए हलकी छटाई करें फरवरी से अक्टूबर तक हलकी छटाई नई शाखाओं को प्रोचायत करती है नियमित मिट्टी की देखभाल तूलसी के पोधे के लिए अनुकुल तम परिस्थितियां बनाए रखने के लिए हर दो महीने में नियमित रूप से मिट्टी की जाँच करें पोधे के चारों और की मिट्टी को ढीला करें और इसे नरम और पोशक ततों से भरपूर रखने के लिए इसमें खाट डालें वर्मी कमपोष्ट सर्वत्तम हैं बस मिट्टी की गुड़ाई करें और स्वस्थ विकास के लिए इसे डालें पानी देने की तकनिक का समायोजन सिचाई और जल निकासी के बीच उचित संतुलन बनाया रखें अधिक पानी देने से जड़े सड़ सकती हैं जबकि कम पानी देने से विकास रुख सकता है तुलसी के पोधे के लिए धूप, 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 तुलसी के पोधे के लि उर्वक मिश्रन में नाइट्रोजन की अधिक मातरा से लाब होता है। गाय के गोबर के केक का तरल उर्वक नाइट्रोजन से भरपूर हरे भरे पत्तों के विकास को बढ़ावा देता है। परिश्रम और उचित दिख्भाल की आवशकता होती है। छटाए के तरीकों का उप्योग करके आदर्श विकास थितियों को सुनिक्चित करके और समस्याओं का तुरंत समाधान करके आप अपने तुलसी के पोधे को फलते फूलते देखेंगे।